कंपटीशन अगर सही तरीके से चले तो आपका कंपटीशन कोई बहुत ज्यादा नहीं है। अब नेचर ऑफ एग्जाम क्या चीज हमसे कह रहा है, आपने तो सुना होगा कि इस एग्जाम में 3 स्टेप होते हैं। चलो देख लेते हैं कौन कौन सा। प्री, मेंस, इंटरव्यू। यही किसने किसने सुना है? चलो बताओ, प्री क्या होता है? सबसे पीछे प्री क्या होता है? बोलो बोलो, मैं सुन रहा हूं। हाँ हाँ बोलो, खड़े होके बात करो आराम से, या बैठ जाओ, कोई बात नहीं अगर बोल पाओ तो। प्रीलिम्स क्या होता है पता है ना कि ये 3 स्टेप होते हैं, कितनी बार ये सुना है?
कई बार
प्रीलिम्स, प्रीलिम्स क्या होता है?
प्री हमारा ये और MCQ test है जो हमारे दो पैटर्न में होता है, एक सीसेट और एक JS, तो होता जनरल स्टडी।
हाँ,
और जैसा कि हम देखते हैं इसमें जनरल स्टडी में 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, पूरा 200 नंबर का होता है। सीसेट हमारा 200 नंबर का होता है, लेकिन उसमें 80 क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
तो इसका नेचर एमसीक्यू क्यों रखा गया है?
सर MCQ
आप लोग लिखो, मैं अपनी हर बात को प्रूव करता हूं। इसका नेचर एमसीक्यू क्यों रखा गया है? एमसीक्यू क्या होता है?
sir confirm तो नहीं पता, बट इतना बता सकता हूँ।
IAS की तैयारी करने आ गए हो ना?
यस सर,
उम्र, एज
सर अभी 21 कंफर्म नहीं हुई है।
ठीक है, 21 साल हो गया तुम्हें नहीं पता। और इसका कब से सोच लिया था IAS बनने का?
अभी सर मैं करा था 2022।
2000, अभी इसी साल सिक्का उछाला है, ठीक है। तो इतने दिनों में तुम ये फर्स्ट स्टेज नहीं समझ पाए कि एमसीक्यू क्या होता है, एमसीक्यू क्यों क्यों कराया जाता है। इन्होंने बताया कि प्रीलिम्स क्या होता है, जीएस होता है, सीसैट होता है, इतने क्वेश्चंस आते हैं, यही सबको पता है, 99% को भी ये पता है। जिसको ये पता है कि ये प्रीलिम्स ऑब्जेक्टिव क्यों होता है और ऑब्जेक्टिव क्या होता है, उसके लिए एग्जाम आसान है। आज तुम्हें यहां प्रूव करके भेजूंगा कि तुम्हें एग्जाम के बारे में कुछ नहीं पता, तुम्हारे फेल होने का रीजन तुम्हारे अंदर मौजूद है। तुम गायन प्रतियोगिता में तलवार चलाने जा रहे हो या तलवारबाजी की प्रतियोगिता में तुम राग मल्हारी गाने जा रहे हो, तो तुम्हारी प्रॉब्लम यह कि तुमने कहा कि सर बहुत मन से गाना गाया। अबे तुम्हारा गाना सुनने थोड़े ना कोई आया था, वहां तलवारबाजी की प्रतियोगिता चल रही थी। तुम गलत प्रतियोगिता में गलत चीजें कर रहे हो, उसके बाद कहते हो सर मैं मेहनती बहुत हूं। क्या करेंगे तुम्हारी मेहनत का? तुम किसी ऐसी प्रतियोगिता में गए कुश्ती देखने के लिए, कुश्ती चल रही, वहां डांस शुरू हो जाए तब और तुम कुश्ती के बहुत बड़े शौकीन हो, तुम कुश्ती के लिए अपना टाइम और पैसा खर्च करके गए हो, तो सेम चीज तुम यही कर रहे हो यूपीएससी के साथ। इससे पहले मैं सेमिनार में बताया था वो क्या चाहता है, that is important. तो आप ये एग्जाम देने जा रहे हो, एमसीक्यू क्या होता है? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक है। क्या होता है ऑब्जेक्टिव? ऑब्जेक्टिविटी किसे कहते हैं? वस्तुनिष्ठता किसे कहते हैं? निष्ठ यानी यही है, इसी में, इति, ये निष्ठ है, कहते हैं निष्ठावान यानी इसके साथ ये जुड़ा हुआ है। इसका मतलब है मेरे पास जो चार ऑप्शंस हैं उसमें एक पक्का सही है, एक पक्का सही है, इन्हीं चार में से एक आंसर है। बेसिकली जो ऑब्जेक्टिविटी होती है, ऑब्जेक्टिव होना, ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है भीड़ में संकेंद्रित होकर देखना, यानी आपके विस्तार से आपके केंद्रीकरण होना। जैसे मैग्नीफाइंग ग्लास देखा है तो सूर्य की किरणों को समेट के क्या कर देता है, एक बिंदु पे लेकर आता है। तो ऑब्जेक्टिविटी कहता है कि आपने जो चीजें पढ़ी हैं, जो संकल्पनाएं, कॉन्सेप्ट समझे हैं, उसमें से सही तथ्यों की तुम जांच पड़ताल कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। एक्चुअली में अगर मैं तुमसे कहूं, इसका मतलब होता है रीजनिंग एबिलिटी। रीजनिंग एबिलिटी, ये कोई हल्की फुल्की बात नहीं, प्री है, एमसीक्यू है, ऑब्जेक्टिव है। रीजनिंग एबिलिटी का मतलब क्या होता है? किसी भी बुद्धिमान इंसान के लिए, बड़े ध्यान से समझना, किसी भी बुद्धिमान इंसान के लिए जो बुद्धि का पहला सेगमेंट है, बुद्धि का पहला सेगमेंट क्या होता है? रीजनिंग होना। रीजनिंग का मतलब होता है उसके कारण, कथन, प्रभाव के बारे में जानकारी। रीजनिंग क्या कहता है कि क्या कारण है, एनालिटिकल माइंड होना चाहिए, और क्या प्रभाव है। What is the reason, what is the effect. Reason effect है। तो ये क्या है? ये रीजनिंग माइंड है। रीजनिंग माइंड मतलब है सोचने की शक्ति का आगे प्रसार होना। तो मैं बार बार रीजनिंग की बात करूं, रीजनिंग का मतलब होता है सामने दिए गए फैक्ट्स में से अपने काम का फैक्ट चुन लेना, ये रीजनिंग होता है। This is known as reasoning. तो ये यूपीएससी प्रीलिम्स का जो एग्जाम है वो कुछ और नहीं है, रीजनिंग है। हाल ही में साइंटिस्ट ने ये किया, इस कथन पर विचार करिए, फॉलोइंग these sentences 1 2 3 4, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। महात्मा गांधी के आंदोलन पे निम्नलिखित कथन पे विचार करिए, फॉलो the statement 1 2 3 4, उसके हम चार अलग कि महात्मा गांधी ने ऐसा किया, महात्मा गांधी का इन्होंने सहयोग किया, इसका ये प्रभाव रहा, उस समय का जो है वो वाइसराय या जो गवर्नर जनरल था वो ऐसे ऐसे काम कर रहा था। आपने चार बातें वहां पे कर दी, उसमें से आपसे कह रहा है कि इसमें से सही बात कौन सी है। तो रीजनिंग क्या होता है? रीजनिंग हमें एक ओवरऑल पिक्चर देख के अपनी चीज को चुनने की ताकत देता है। रीजनिंग का यह प्रभाव होता है। और माना जाता है, दुनिया भर के दार्शनिक ये कहते हैं कि इंसान को ज्ञान प्राप्त करने के लिए, नॉलेज, विजडम अटेन करने के लिए उसका रीजनिंग माइंड होना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि रीजनिंग माइंड से ही वो न्यू नॉलेज, वर्ड लिख लो इसको, न्यू नॉलेज को एक्वायर कर सकता है। बड़े ध्यान से लिखना, आज तुम्हें पता चलेगा तुम्हें प्रीलिम्स के बारे में ही नहीं पता था और तुम पूरे टाइम प्रीलिम्स तैयारी कर रहे हैं, प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो तुम्हारे सामने किताबें रख दी जाती, नोट्स रख दिया, तुम अभी उसको यूटिलाइज ही नहीं कर पाते। तो न्यू नॉलेज का होना, अब न्यू नॉलेज का होना क्यों जरूरी है ये समझो। मैंने अभी इससे पहले बताया नेचर ऑफ एग्जाम, मेरी बातों को लिखते जाओ, इस पर आपको घर जाकर आज ऐसे लिखना है। मैंने जो पढ़ाया उसमें मुझे एक विस्तार चाहिए, आपकी थिंकिंग चाहिए, क्योंकि यही है रीजनिंग का मतलब होता है थिंकिंग एबिलिटी की शुरुआत। थिंकिंग क्या है? थिंकिंग, विचार करने की शक्ति। तो विचार करने की शक्ति, पावर ऑफ थिंकिंग क्यों? अब जरा इसको सुनो ध्यान से। नेचर ऑफ the exam क्या कहता है? यूपीएससी तुम्हारा सिलेक्शन किसके लिए करेगा? ऑफिसर्स, ऑल इंडिया लेवल, यही है। आप अधिकारी बनोगे या कुछ और बनोगे, ये तो कंफर्म है ना अधिकारी बनने के लिए। अधिकारी के सामने ये अधिकारी क्या, कौन सा होता है? लोक सेवक होता है, पब्लिक सर्वेंट होता है। क्या होता है? लोक सेवक। यानी जनता के सामने जो भी समस्याएं आ रही हैं, और इधर कौन है? सरकार है, ये गवर्नमेंट है। मान लो इसका नाम मैंने रख दिया गवर्नमेंट। गवर्नमेंट जो कि संविधान से बंधी हुई है, डीपीएसपी से, वो कहती है कि भाई भारत को लोक कल्याणकारी राज्य होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? वेलफेयर स्टेट होना चाहिए। यानी वेलफेयर मतलब गरीबी हटाने के लिए सरकार को पैसा दे, सड़क बनाने के लिए दे, बिजली दे, स्वास्थ्य के लिए दे, ज्ञान विज्ञान को आगे बढ़ाए, हम और ज्यादा स्पेस क्राफ्ट अपने भेज सकें। तो इसके बारे में जो है वो बात होती है। ये कौन करता है? गवर्नमेंट डिसाइड करती है। हर साल इसके लिए वो क्या बनाती है? बजट बनाती है, एक मकसद को लेके। चलो गरीबी निवारण करेंगे, इस बार हम सभी बच्चों का टीकाकरण करेंगे, पोलियो वैक्सीन देंगे, XYZ सारी बातों को लेके। लेकिन इस बजट को इंप्लीमेंट करने का काम कौन करता है? लोक सेवक। अब ये जो होता है ये लोक सेवक है, मैंने आपको रख दिया कि आप लोक सेवक हैं थोड़ी देर के लिए। ये लिंक होता है किसके बीच में? गवर्नमेंट। आप किसके बीच में लिंक होंगे? गवर्नमेंट, जो कि एक इच्छा रखती है कि देश से गरीबी खत्म हो, सभी बच्चों को एजुकेशन मिले, लड़कियों के लिए टॉयलेट्स बने, जो है ड्रॉप आउट रेशियो कम हो, बाल विवाह कम हो। हर अपनी गवर्नमेंट का सबका एक टास्क होता है। पर्यावरण सुरक्षित रहे, जो है सफाई बढ़े, ओपन डिफिकेशन, खुले में शौच की व्यवस्था खत्म हो। और आप लिंक होते हैं किसके बीच में? जनता के बीच में। ये पब्लिक है। ये जो अभी मैं सिलेबस डिस्कशन करूंगा तो ये जो इसको हम लोग सोसाइटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सोसाइटी। अब ये बड़ी हेटेरोडॉक्स होती है, बहुत ही अलग है। कोई धर्म से जुड़ा हुआ है, कोई जाति से जुड़ा हुआ है, कोई विचारधारा से, कोई जेंडर से, कोई भाषा से, कोई क्षेत्र से, कोई स्टेटस से, कोई वर्ग से ये जुड़े हुए हैं। अलग अलग तरह के लोग एक जगह रह रहे हैं। आपने कहा कि स्वच्छता बढ़ानी है और चाचा कह रहे हैं नहीं है, जब तक हम खेत की तरफ निकलेंगे नहीं तब तक हमारा काम होगा नहीं। तो ये बड़ा ही एक दिक्कत वाली बात यहां हो जाती है। अब आपको समझाना है, और आपको कन्विंस करना है। अब जरा ध्यान से देखो कि सरकार ये कह रही है कि आपको ये चीज करने, आपको ये लक्ष्य प्राप्त करके हमें देना है, गांव में हमें सड़क चाहिए, या अभी आपने देखा कि 100% कह रही गवर्नमेंट की इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी कराओ, सभी जो गर्भवती महिलाएं उनको पोषण दो और उनकी इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी कराओ। अब पता चला गांव में ही 50 तरह की दिक्कतें, वो बोले नहीं हमारे, मान लो किसी की सास बोली, कह रहे नहीं हमारी बहू अस्पताल नहीं जाएगी, हमारे यहाँ इनके पापा उनके पापा इनके पापा जो है वो फलाने फलाने ऐसे पैदा हुए, दुनिया भर की बातें हो जाती हैं। अब आपको अपना प्रोग्राम गवर्नमेंट कह रही कराओ, ये कह रहे नहीं कराओ। अब आपको सामने क्या दिक्कत आती है, एक सिचुएशन आ जाती है, और इस सिचुएशन में आप अपने दिमाग का प्रयोग करते हैं, क्योंकि इस सिचुएशन से निपटने के लिए आपके पास कोई भी मैनुअल नहीं है, कोई मैनुअल नहीं कि पढ़ के बटन दबा दिया और हो गया। आपको क्या करना पड़ेगा, रीजनिंग करनी पड़ेगी। रीजनिंग जो वर्ड निकल कर आया है रीजन से, रीजन का मतलब होता है कारण, क्योंकि हर कारण एक प्रभाव पैदा करता है। Every reason create an effect. बड़े ध्यान से इसको लाइन को लिखो, बड़ा खास लाइन है यही। यूपीएससी सिर्फ दो वर्ड में है, रीजन इफेक्ट। अगर तुमने मेरे साथ सीख लिया, एनालिटिकल माइंड तुमने सीख लिया, तो तुम्हें कोई दुनिया की ताकत रोक ही नहीं पाएगी। हम प्रॉब्लम में इसलिए क्योंकि हम रीजन इफेक्ट को समझते ही नहीं है। कारण और प्रभाव, कोई भी चीज हो रही उसका कारण है, चाहे वो सफलता हो चाहे असफलता हो, जीत हो हार हो, कुछ भी हो, और उसका प्रभाव। चंद्रयान 2 छोड़ा गया और वो क्या हुआ, अपनी ऑर्बिट में सक्सेसफुली वो जो है वो नहीं लैंड हो पाया, तो प्रभाव क्या पड़ा, पूरी दुनिया ने भारत, पाकिस्तान जैसे लोग भारत के बारे में बोलने लगे। चंद्रयान 3 सक्सेसफुल हो गया, जो हमें गरीबों का देश फलाना कहते थे, आज वो हमें एलीट क्लब में कह रहे हैं कि दुनिया का पहला देश जो साउथ पोल पे पहुंच गया। तो कारण और प्रभाव ये क्या होता है? अगर हम कहें प्रभाव, भारत की शक्ति बढ़ गई, भारत स्पेस पावर बन गया, तो उसका कारण होगा। तो कारण और प्रभाव दोनों एक दूसरे के साथ चलते हैं, बड़े ध्यान से समझना। कारण और प्रभाव, इस संसार में जो कुछ भी लॉजिकल है वो क्या है, कारण और प्रभाव की वजह से है। अगर देश गरीब है तो उसके कारण है, तो गरीबी क्या है, प्रभाव है, तो गरीबी का कारण। जिस दिन तुमने ये दो वर्ड को सही से तुमने समझ लिया, कॉज एंड इफेक्ट, उस दिन तुम्हें यूपीएससी समझ में आना शुरू हो जाएगा। कॉज एंड इफेक्ट रीजनिंग का फंडामेंटल होता है। आप क्या सोचोगे, भाई ये जो चचा है ये ओपन डिफिकेशन, सरकार कह रही है कि हमें तुम्हारे जिले में जीरो खुले में शौच नहीं चाहिए, और चचा जो है वो तमाम तरह के तर्क दे रहे हैं, देखो शास्त्रों में ये लिखा है, ढिकाना में ऐसा हुआ है, फलाना चीजें ऐसी हुई हैं, तो आप इसके बारे में बहुत सी बातें करते हो। अब सवाल ये है कि चचा को समझाएं कैसे, तो आपको कारण प्रभाव लाना। आप चाचा को लाठी भी नहीं मार सकते क्योंकि आप लोक सेवक हैं, मालिक नहीं है, आप लोक सेवक हैं।
ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अब आपको गवर्नमेंट के टास्क पूरे करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नई लॉजिक को डेवलप करना, समझाना पड़ेगा, पीयर ग्रुप बनाने पड़ेंगे, आपको उनको बताना पड़ेगा कि इससे कितनी बीमारियां होती हैं, वो अपने तर्क देंगे, आपको अपने तर्क देने होंगे। यानी ऑफिसर बनने का पहला गुण क्या होना चाहिए? You must have the reasoning mind. बड़े ध्यान से लिख लो इसको। ऑफिसर बनने के लिए पहला गुण होना चाहिए you must have reasoning mind, यानी वहीं से आपको सॉल्यूशन निकालना है, वहीं से आपको सॉल्यूशन निकालना है। यस, हेलो, ठीक है, मैं बात करता हूं अभी क्लास से निकल के। ठीक है, तो ये आपको समझना पड़ेगा कि कारण और प्रभाव क्या चीज होती है, है ना। तो आपकी पहली शर्त मानना जा रहा है कि आपके पास रीजनिंग माइंड होना चाहिए, क्योंकि आपको सिचुएशन को एनालिसिस करके क्या करना है, सॉल्यूशन निकालना है या क्राइसिस मैनेजमेंट करना है। और ऑफिसर्स को ये बहुत करना पड़ता है, पूरी लाइफ में ये काम करते रहना पड़ता है। क्राइसिस, दंगे हो गए तो हमेशा बल प्रयोग नहीं होता है। वो लोग क्या करते हैं, जाते हैं वहां के जो बुजुर्ग आदमी पहले उनको पकड़ते हैं कि चाचा आप चल के समझाओ, आपकी बात सुनी जाती है। तो हर तरीके से जहां लाठी चलानी होती है वहां लाठी चलाते हैं, जहां बातचीत करनी होती है वहां बातचीत करते हैं, जहां शांति प्रक्रिया अपनानी होती है वहां शांति प्रक्रिया अपनाते हैं। कौन सी धारा लगाई जाएगी, क्या किया जाएगा, वो सारी चीजें वो मैनेज करते हैं। तो रीजनिंग माइंड सबसे इंपॉर्टेंट। तो इस एग्जाम का जो पहला नेचर है वो क्या है, आपका रीजनिंग माइंड चेक करना। और ये क्या है, स्क्रीनिंग है, इसके मार्क्स जोड़े नहीं जाते हैं। इसमें सिर्फ ये देखा जाता है प्रीलिम्स में कौन इस एग्जाम में आगे जाने योग्य है या नहीं है। प्रीलिम्स के मार्क्स आपके जोड़े नहीं जाते फाइनल मार्क्स में, ये सिर्फ कट ऑफ है।